अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक बार फिर से welcome है आप सबको हमारे चैनल में। आज की अपडेट iqama एक्सपायर और छुट्टी ख़त्म के हवाले से बात करूँगी। तो वीडियो बहुत ख़ास है उन तमाम अफराद के लिए जिनके इकामे आज ख़त्म हुए हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और अगर आप सऊदी की न्यूज़ से हमेशा बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो शुरू करते हैं आज की अपडेट को। बहुत से लोगों का सवाल है कि हम छुट्टी पर अपने मुल्क आए हुए हैं। सऊदी की हुकूमत ने एक बार iqama और वीज़ा तजदीद कर दिया था, लेकिन दूसरी बार जारी करदा ऐलान के बावजूद तजदीद नहीं हुआ, तो क्या हम वापस सऊदी अरब जा सकते हैं? तो मैं आपको बताती चलूँ, कोरोना वायरस के बाइस अभी तक इंटरनेशनल फ़्लाइट बंद है और जैसे ही सूरत हाल कुछ ठीक होगी तो सऊदी हुकूमत फ़्लाइट शुरू करने का ऐलान भी जारी कर देगी। तो गैर मुल्की अफराद सऊदी अरब में अभी वापस नहीं आ सकते, उनके लिए नया तरीका या नया ऐलान जारी किया जाएगा। इसी तरह एक और भाई ने पूछा है कि मेरा iqama 9 अगस्त को एक्सपायर हो गया है और मेरी छुट्टी 19 अगस्त को ख़त्म होगी, तो क्या मेरा iqama और छुट्टी बढ़ जाएगी? उनको आंसर करती चलूँ कि जैसा कि आपको भी पता है कि सऊदी की इंटरनेशनल फ़्लाइट पर अभी पाबंदी बरकरार है और जो भी अफराद आउट ऑफ़ कंट्री गए हुए हैं तो उनकी भी छुट्टी में तीन माह की तवस्सो की गई है और अब सऊदी के हालात का जायज़ा लेकर ही कोई हुक्म जारी किया जाएगा। अब उन तमाम अफराद के सवाल हैं जो सऊदी अरब में मौजूद हैं। किसी ने पूछा है कि मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूं तो मैं किस तरह जाऊं, तो आपको बताती चलूं खरूज व औदा का जो निज़ाम है वो बहाल है और इसमें किसी तरह की बंदिश नहीं है। ये बैरून मुल्क से आने वालों के लिए पाबंदी है और ये अभी तक शुरू नहीं हुई। आप अपने कफ़ील से बात करके जा सकते हैं। इसी तरह एक और सवाल है, उन फ़र्द का कहना है कि मेरा iqama ख़त्म हो गया है तो पाकिस्तान किस तरह जा सकता हूँ? तो उसका जवाब ये है कि खरूज नहाई का वीज़ा लगवाना ज़रूरी है। iqama ख़त्म होने से कबल खरूज नहाई वीज़ा लगाया जा सकता है। इसलिए अगर आप पाकिस्तान वापस जाना चाहते हैं तो बेहतर है कि कानूनी तरीके से जाएं ताकि वापसी आने में कोई मुश्किल दरपेश ना आए। ये थी आज की अपडेट। मिलती हूँ फिर मैं किसी लेटेस्ट अपडेट में, तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।